हे दोस्तों आजकल ओबेसिटी यानि मोटापा लोगों के लिए आम बात हो गई है मोटापा भी एक तरह की बीमारी है जिससे काफी लोग जूज रहे हैं लेकिन इसे ट्रीट किया जा सकता है इस वीडियो में मैं मोटापे को कम करने के तरीके बताऊँगा मोटापे को कम करने का पहला तरीका है इट फ्रूट्स यानि फलो का सेवन करें जैसे मौसमी, अनार, सेव, पपीता, गाजर, एक्सेक्टरा इनका सेवन करने से आपका डाइजेशन अच्छा होगा जिससे आपका वजन कम होगा दूसरा तरीका है योगा योगा एक बहुत पुराना तरीका है शरीर में हर बिमारी को ट्रीट करने के लिए लेकिन हमें इसे रेगुलर करना होगा जिससे हमारी बॉड़ी की चर्वी कम हो तीसरा तरीका है मिक्स्चर ऑफ हनी, लेमन, एंड क्यूमिन सीड्स यानि जीरा, शहद और नीमू पानी का मिक्स्चर इसको रोज पीने से पेट की चर्वी कम होती है इसको बनाना बहुत ही आसान है जैसे सबसे पहले एक ग्लास पानी ले और एक चमच जीरा उसमें डाले और उसे एक बरतन में गरम करने के लिए रखे उसे 5-10 मिनट के लिए उबालने दे फिर ठंडा होने के बाद उसमें एक चमच शहद मिक्स करें और एक निम्बू का रस भी मिक्स कर दें इसे अच्छे से मिक्स कर लें इस सॉलिशन को आपको सुबह सुबह खाली पेट पीना है इस तरह इसको आपको लगातार एक महिने तक पीना है और ऐसा करने से आपके पेट की चर्वी जरूर कम हो जाएगी चौथा तरीका है जैगरी एंड सिसम कंजम्शन यानि गुड और तिल का सेवन करें या इन दोनों को मिक्स करके गजक बनाके इसका सेवन करने से आपकी बॉड़ी में मेटाबोलिजम बढ़ता है जिससे आपके पेट की चर्वी कम होती है पाचवा तरीका है इट स्लोली खाना धीरे-दीरे खाएं और जब भूक लगे तभी खाएं चटा तरीका है avoid junk foods यानि junk foods ना खाएं ये आपके मोटापे को बढ़ाता है सात्वा तरीका है regular exercise यानि रोज कम से कम 30 मिनट तक कसरत करें आठवा तरीका है healthy sleep अच्छी नीन लेना बहुत जरूरी है क्योंकि कम नीन से आपकी बॉड़ी में ग्रेलिन नाम का hormone release होता है जिससे मोटापा बढ़ता है नौवा तरीका है eat low glycemic foods यानि जिस खाने का glycemic index कम है वो खाना खाएं आप सभी fruits को glycemic index online चेक कर सकते हैं जिस खाने का glycemic index 55 से कम है उसे low glycemic food कहते हैं और उसे आप खा सकते हो और जिसका glycemic index 70 से उपर है वो high glycemic food कहलाता है और उसे avoid करें क्योंकि उन्हें खाने से आपका मोटापा बढ़ सकता है दसवा तरीका है avoid processed foods यानि cheese, bread, cakes, chicken, chips, etc. ये सब processed foods ना खाएं इनसे आपका cholesterol बढ़ता है और पेट की चर्वी भी बढ़ती है इन्हें ना खाएं ग्यारवा तरीका है lemon juice index यानि daily निम्बू पानी का सेवन करें लेकिन इसमें नमक की मातरा कम रखें ऐसा करने से आपकी body का fat कम होगा तो दोस्तों मैंने आपको मोटापा यानि पेट की चर्वी कम करने के ग्यारा तरीके बताये हैं और इन सभी तरीकों से पेट की चर्वी कम की जा सकती है अगर आपको इन तरीकों के बारे में और कुछ डिटेल में जानना है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो मैं आपको जरूर हल्प करूँगा लाइक करें इस वीडियो को और कमेंट करके अपने सुझाव दे शेर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फेमिली के साथ जो मोटापे या पेट की चर्वी से परिशान है ताकि वो भी इस वीडियो को देखकर इन तरीकों को अपना कर अपने मोटापे को कम कर सके और एक अच्छी और confident life enjoy कर सके सब्सक्राइब करें चैनल संजेव मीना को और notification bell पे click करके notification on कर लें ताकि आप मेरे आने वाले वीडियो को देख सके और बहुत सी ऐसी बिमारियों के बारे में और उनके solutions के बारे में जानकर अपनी knowledge और awareness दोनों बढ़ा सके finally thank you for watching the video